इंसान सदा अपने आपको भगवान से उन्चा समझता है पर वो इंसान इंसान ही रहेगा भगवान नहीं बन सकता किसी के लिए कुछ करना है तो बिना दिखावे के कीजिए तब ही आपका कार शफल होगा यह जिन्दगी की एक कड़वी सच्चाई है कि किसी के लिए कुछ करना है तो बिना दिखावे के कीजिए चो व्यक्ति आपके महत्त को नहीं समझता आपकी भावनाओं को नहीं समझता उसे समझाना व्यार्थ है कहते हैं कि मुश्किन समय कभी भी बताकर नहीं आता लेकिन जब भी आता है तो कुछ सिखाकर और कुछ दिखाकर चला जाता है जो इंसान दूसरों को रुलाता है उसे एहसास होना चाहिए कि उसकी भी दो आखें हैं संसार में यदि आपको कुछ अच्छा सोचना है तो सबसे पहले किसी का बुरा सोचना बंद कर दें आपका मन शदा शांत रहे हैं यदि आप किसी से नाराज होते हैं तो उस इंसान का ख्याल सदा आपके दिल और दिमाग पर चाया रहता है इसी से नराज होने से पहले थोड़ा रुख जाना और यदि गल्ती होती है तो थोड़ा चुप जाना जिन्दिगी का सफर आसान हो जाएगा यह दुनिया अजीब है यहां लोग मिलते कम हैं और दूसरों की जिन्दिगी में जांकते जाता है यदि कोई इनसान खुश रहता है तो इसका यह मतलब नहीं कि इसकी जिन्दिगी में सब कुछ ठीक है इसका मतलब यह होता है कि आपने अपने से उपर उटकर जीना सीख लिया यदि हर दुखों से सामना करके इनसान जीना सीखे तो वह दुखों से आगे बढ़कर जीना सीख लिता है और यही संसार में आगे काम्याब होता है साइजी का नाम लेने मात्रिशे मनुश्य को हर कामें शिक बता मिलते है तो आप भी ऐसा करिए ओम से राम ओम से